आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS NEWS LIVE, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मर्शी। तो आइए जानते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। उससे पहले एक नजर आज की खास हेडलाइंस पर। गाजा को मानवीय सहायता मिलने के बाद इजरायल ने बमबारी की तेज, वेस्ट बैंक की मस्जिद पर किया हमला। क्या लोकसभा चुनाव 2024 से पहले ही खत्म हो जाएगा इंडिया गठबंधन? अजय राय ने कही अंतिम निर्णय की बात। सुबह साढ़े चार बजे जेल से निकलने पर भड़के आजम, बोले हमारा एनकाउंटर हो सकता है, यहाँ कुछ भी हो सकता है। आइए देखते हैं खबर को विस्तार से। गाजा को मानवीय सहायता मिलने के बाद इजरायल ने बमबारी की तेज, वेस्ट बैंक की मस्जिद पर किया हमला। दरअसल इजरायल और हमास के बीच लगातार युद्ध जारी है। इस बीच इजरायल की सेना ने शनिवार को कहा कि वह नियोजित जमीनी हमले से पहले हमास नियंत्रित गाजा पर हमले तेज कर देगी, क्योंकि संयुक्त राष्ट्र एजेंसियों ने अवरुद्ध क्षेत्र में विनाशकारी मानवीय स्थिति की चेतावनी दी थी। सहायता की पहली खेप शनिवार को मिस्र से फिलिस्तीन क्षेत्र में प्रवेश कर गई, लेकिन 20 ट्रकों को पार करने की अनुमति को 2.4 मिलियन निवासियों की जरूरतों को देखते हुए बहुत कम, बिल्कुल समुद्र में एक बूंद के तौर पर बताया जा रहा है। इजरायल की सेना ने रविवार को कहा कि उनके वेस्ट बैंक के जेनिन में एक मस्जिद पर हवाई हमले के साथ आतंकवादी गुर्गों को निशाना बनाया गया है, जहां उनसे कहा कि हमास और इस्लामिक जिहाद आतंकवादियों का एक समूह नए हमलों की योजना बना रहा है। इजरायली अधिकारियों के अनुसार हमास के 7 अक्टूबर के जानलेवा हमले के जवाब में सेना ने गाजा पर लगातार हमले किए हैं। इसमें आतंकवादियों ने कम से कम 1400 लोगों को मार डाला, जिनमें ज्यादातर नागरिक थे, जिन्हें गोली मार दी गई, अंग भंग कर दिया गया या फिर उन्हें जला दिया गया। नजर डालते हैं अगली खबर पर। क्या लोकसभा चुनाव 2024 से पहले ही खत्म हो जाएगा इंडिया गठबंधन? अजय राय ने कही अंतिम निर्णय की बात। दरअसल मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के टिकट निर्धारण में किनारे की गई सपा की ओर से तीखी टिप्पणी आई है, तो कांग्रेस ने भी पलटवार किया। शनिवार को सपा नेता रामगोपाल यादव ने मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ को छुटभैया नेता कहा। इस पर देर रात शहर पहुंचे प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष अजय राय ने प्रतिक्रिया दी। उन्होंने मीडिया के सवालों पर कहा कि कमलनाथ हमारी पार्टी के वरिष्ठ नेता है। रामगोपाल यादव ने जो कहा वह उनकी सोच होगी। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव कांग्रेस पर षड्यंत्र का आरोप लगा रहे हैं। इस सवाल पर कहा कि कोई षड्यंत्र नहीं हो रहा है, हमारे सभी नेता मजबूती के साथ खड़े हैं। इंडिया गठबंधन को लेकर कहा कि इससे संबंधित हो भी निर्णय होगा, वह राष्ट्रीय नेतृत्व लेगा। इससे पहले उन्होंने जागरण से विशेष बातचीत भी की थी। सपा अध्यक्ष की ओर से तलख टिप्पणी की जा चुकी है। इस पर कहा कि अखिलेश यादव से सम्मान की अपेक्षा नहीं है। वह विदेश और देश के नामचीन स्कूल में पढ़ने का दावा करते हैं, मगर दूसरों को सम्मान देना नहीं सीख सके। उन्होंने अपने पिता मुलायम सिंह यादव और चाचा शिवपाल यादव से क्या व्यवहार किया था यह सभी जानते हैं। मैं यह बात तथ्यों के आधार पर कह रहा हूँ, अपनी ओर से कुछ नहीं बोल रहा। सपा अध्यक्ष के बारे में इससे ज्यादा कुछ नहीं कहना चाहता। प्रदेश से लेकर जिला इकाइयों तक फेरबदल जल्द। अजय राम ने लोकसभा चुनाव की तैयारी के संदर्भ में कहा कि प्रदेश को छह जोन में बांटकर संगठन को मजबूत किया जा रहा है। नजर डालते हैं अगली खबर पर। सुबह साढ़े चार बजे जेल से निकलने पर भड़के आजम, बोले हमारा एनकाउंटर हो सकता है तो यहाँ कुछ भी हो सकता है। दरअसल बेटे के दो प्रमाण पत्र जन्म प्रमाण पत्र बनवाने के मामले में फंसे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव आजम खां को रविवार तड़के जेल से निकाला गया तो वह बोले, हमारी जान को खतरा है, हमारा एनकाउंटर हो सकता है और कुछ भी हो सकता है। आजम खां को बेटे अब्दुल्ला के दो जन्म प्रमाण पत्र मामले में 18 अक्टूबर को सात साल की सजा सुनाई गई थी। उनके साथ ही उनकी पत्नी पूर्व सांसद तजीन फातिमा और अब्दुल्ला को भी सात साल की सजा हुई है। शासन में अब्दुल्ला को हरदोई और आजम खां को सीतापुर की जेल स्थानांतरित किया है। रविवार सुबह साढ़े चार बजे अब्दुल्ला और आजम खां को जेल से बाहर निकाल गया तो वह कुछ मीडिया कर्मी पहुंच गए। उन्होंने देखते ही आजम खां बोले, हमारी जान खतरे में है, हमारा एनकाउंटर भी हो सकता है। आजम खां समाजवादी पार्टी के फायर ब्रांड नेता कहलाते हैं। वह रामपुर शहर से दस बार विधायक बन चुके हैं। उत्तर प्रदेश के नेता प्रतिपक्ष भी रहे हैं, राज्यसभा सदस्य भी बने हैं। साल 2019 में लोकसभा सदस्य का चुनाव जीते। प्रदेश में जब भी समाजवादी पार्टी की सरकार बनी तब वह कई कई विभागों के मंत्री बने हैं। वह हमेशा तीखे अंदाज में बात करते हैं। जेल शिफ्टिंग के दौरान भी उन्होंने कुछ इसी अंदाज में खुद को खतरा बताते हुए एनकाउंटर की बात कर डाली। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल में देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त हो चुका है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखेंगे देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।